सोलन में स्वास्थ्य मंत्री कर्नल डॉक्टर धनीराम शांडिल ने पत्रकार वार्ता के दौरान कहा कि उनके नेता राहुल गांधी के साथ असम में बेहद दुर्व्यवहार किया गया है, जो बहुत ही शर्मनाक है। उन्होंने कहा है कि लोकतांत्रिक देश में ऐसा कतई नहीं होना चाहिए, लेकिन उसके बावजूद भी इस तरह की घटनाएँ हो रही है, जो बेहद चिंता का विषय है, जिसका वह और ऑल इंडिया कांग्रेस विरोध कर रही है। उन्होंने कहा कि इस तरह की घटनाएँ अब बर्दाश्त से बाहर होती जा रही है। इस तरह की घटनाओं से देश में अशांति का माहौल पैदा होगा, जो देश के हित में नहीं होगा।
राहुल जी की जो यात्रा चली है, खासकर जब ये असम के एरिया से गुजरी तो वहाँ के लोगों ने उनके साथ दुर्व्यवहार किया, जिसकी ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी और पूरी कांग्रेस पार्टी खंडन करती है। और इस प्रकार की घटनाएँ लोकतांत्रिक दृष्टि से भी और अदरवाइज आल्सो सभ्यता की दृष्टि से भी अच्छे नहीं आंकी जाती। हमारे लोकतांत्रिक व्यवस्था में अगर कोई न्याय की यात्रा एक मैं समझता हूँ ये तो वीर सॉर्ट ऑफ योद्धा मैं समझता हूँ नायक है हमारा राहुल गांधी जी, जिन्होंने एक इतना अच्छा बीड़ा उठाया है। ठीक बीड़ा उठाया है कि भाई जब हमें युवाओं को देखते हैं तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है? बेरोज़गारी की। उनके पास काम नहीं है, वो बेकार हैं। और इसी से ये जितनी भी अव्यवस्था फैलती है, लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम, नशे का ज़्यादा होना इत्यादि वगैरह, तो इन सब चीज़ों के तो कोई बात कही नहीं जाती और वो चीज़ डिस्कस भी नहीं होती और उस पर ध्यान भी नहीं दिया जाता और हम कुछ और और ही करते रहते हैं, जिसका कोई जो अर्थहीन विषय हैं उन पर ज़्यादा ध्यान है। तो उसी प्रकार से ये जो न्याय यात्रा है, भारत जोड़ो न्याय यात्रा, ये उसी ओर प्रेरित है। अगर उसी में हम व्यवधान कोई डाले तो उसका हम खंडन भी करते हैं और उसके उसे सहन भी नहीं किया जाएगा, ऐसा भी मैं बता देना चाहता हूँ। इसीलिए आज की ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने ऑर्गेनाइज की थी।